इस लिए इसको बोला जाता है तर्मिनल इसके बाद यहां पे जहां से देखेंगे तोड़ा फरक कर दिया है वैसे तो यह बनता है आपका इनिटियल सेम है थोड़ा सा एंगल डिफ्रेंट कर दिया तो ऐसी सिच्वेशन में क्या किया जाता है एंगल को नेगेटिव समझा जाता है नेगेटिव दिया जाता है जिसे अब बता रहा हूं आपको यहां पे एंगल वाई चांस 40 डिगरी है और यहां पे आपका क्या हो हो जाएगा माइनस 30 डिगरी अब यहां से में कीज आपको बता रहा हूं इट विल बी नोन एज इन दा पोजिटिव डारेक्शन इन दा पोजिटिव डारेक्शन ओके और इट विल वी नोन एज नेगेटिव डारेक्शन इसी लिए इसको बोला जाएगा नेगेटिव एंगल ठीक है और इसको बोला जाएगा पोजीटिव एंगल समझ में आ रही आपको सबको इसको आप नेगेटिव एंगल बोल रहे हैं इसको आप पोजीटिव एंगल बोल रहे हैं और ओके यह चीज के लिए हो गई आपको सबको ठीक है इसके बाद ज्यान से चुनिएगा अभी तक हम सिरे पैंगल्स के बारे में बात करते आए थे बाई दिगरी अब हम क्या चीज़ा शुरू कर देंगे हम यह नाव यह गैटिंग में अब हम यहां पे उस दिगरी मेजरमेंट को रेडियन में टेंगे लिए करना सुझ करेंगे वेर्वी विल दू इन रेडियन ओके साइद स्क्रीन आपको नजन नहीं आ रही है वो कर देता हूं आपकी ये आपर जैसे देख सकते हैं यह 1 रेडियन है यह माइनस न रेडियन है ये 1 अंग यहां पर जब यह 1 1 तेम रेडियाई के साथ 1 unit के साथ कवर करता तो यह जो measurement है यह रेडियन को ही रेप्रेजेंट होता है जो आपकी आर्क की लेंथ है ठीक है तो जब आपकी रेडियस 1 है जब आपकी रेडियस 1 है जब आपकी रेडियस 1 है देन लेंस ओफ आर्क लेंस ओफ आर्क विल बी इक्वल टू रेडियस एंगल इन डिया दोनों बराबर होंगे यह माइनस वन है वन है क्योंकि डारेक्शन चेंज हो एंगा तो यह रहा है अगर्वाइज देखे यह 1 वाई 2 है दिस एज 1 वाई 2 तो इट विल वी ओनली केलगुलेटेड ओके वैर देर डोली वन रेडिया जरफ वन रेडिया आपके पास तभी ऐसा कुछ होगा नहीं तो ऐसा नहीं होगा अब जहां से एंगल लेंथ ओफार्थ अगर मैं जैसे कोई सर्कल आपका ले लेता हूं इस इस असर्कल ओके यह आपका एक पाइंट है यह मिडल में आपका एक पाइंट है दिस इस रेडिया दिस इस रेडिया यह एंगल अधी टाउं तो यह जो एल होगी एल क्या है इसी पर्टिकुलर के बीच की लेंग यह आर देन एल विल बी इक्वल तो आर फीटा या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हैं फीटा इक्वल टू एल बाई आर ओके यह कंडिशन सेम है यहां से इसी समय में आगए यहां से एक फॉर्मुला है बड़ा इंपोर्टेंट है अब इसको आप लिख सकते हैं ओके तो अब यहां से अगर मैं रेडियन की बाद करूँ एक सेंटिमेटर एक यूनिट जिसकी सर्कल की रेडियस है अगर किसी सर्कल की एक यूनिट रेडियस है ठीक है तो उसका सर्कॉंफिरेंस कितना होगा टू पाई इट विल बी दा रिप्रेजेंटेशन ओफ वन एक डिगरी तरी सिस्टी डिगरी इन रेडियन जब हम मेजर्मेंट करते तेंट पाई विल बी कलगुलेट इक्वल्स तो पाई विल बी कलगुलेट इक्वल्स तो ठीक है 180 डिगरी 180 डिगरी ओके येस इस देर अनिधिंग अधर व्यून तो आप यहां तक आपको क्लियर हुआ किंग जी जोट लगाना छोड़ दीजिए ओके इसके बाद है आपका relation between degree and radian यहां से बड़े ज्यान से देख्या है मैंने आपको पाई की वैल्लू क्या बताई है मैंने आपको पाई की वैल्लू क्या बताई है 180 डिगरी पाई रेडियन इक्वल टू 180 डिगरी ओके and 2π will be equal to 360 डिगरी तू से multiply हो गया अभी बताया था ना जब एक unit आपके circle की radius है तो circumference की value होगी 2π और 2π का मतलब है 360 डिगरी तो 2π किसके बराबर होगा है 2π radian equal to 360 डिगरी तो πाई radian की value आपके पास 180 डिगरी तो 1 radian में कितना होता है 180 डिगरी बाई पाई और एक डिगरी में कितना हो जाएगा पाई बाई 180 इस टू फोर्मूले बड़े ज्यान से अब आपको याद कर लेने है यह दोनों फोर्मूले अब आप याद कर लेने है एक यह हो गया है पाई radian equal to 180 डिगरी और एक आपको बताया था theta equal to L by R अब यह use करते हुए आप आते थे 30 डिगरी 45 डिगरी 60 डिगरी 90 डिगरी 180 डिगरी 270 डिगरी यह तो आपके खर नहीं आये थे यहां तक आपके इसमें आया था तो 30 डिगरी किसके बाइकोल हो जाएगा 5 by 6 180 को 6 से डिवाइद के देखे 30 आएगा 180 by 4 180 by 3 180 by 2 तो मतलब समझ गए अब आपके इसमें आपको radian की फोर में दे रखा होगा because with the help of theta we can find out the value of land so far that's why we will use it in radian it means it will be understand to all if we are finding the length of arc then obviously we have to calculate our angle and we have to calculate our theta in degree now clear to everybody same यहाँ पे radian आगया आपके पाई की वाल्यू यहाँ 180 डिगरी पूसर के देखे clear हो जाएगा ओके यह चीज़ आप समझ गए इसके बाद यह दो फोर्मुले फिर से आपके बता दिये हैं मैंने अगर आपको किसी को radian में major में करना हो तो आप यह सीज़ इंप्लिमेंट करेंगे radian मेजर ठीक है और डिगरी मेजर दिस वन और दिस वन यह दोनों आपने करने इनको अपनी कोपी में एक तो आपका theta equal to lyr वाला ओके और दूसरा आपका pi equal to 180 degree और दोनों यह फोर्मुले अपनी third chapter की exercise शुरू करने से पहले करेंगे लिखेंगे ओके पहली exercise में यह फोर्मुले आपके काम आने है जो आपको करने है आप देखेगा भए अब इनको आपको radian में change करना है you have to change into the radian यह आपको radian में change करने है तो radian में change करने तो क्या करेंगे degree है वापिस दाता हूँ एक बार आपको थोड़ा remember करने के लिए 25 degree है radian में change करना तो यहां करेंगे क्या लिखूंगा मैं यहां पे पाई बाई 180 इक्वल टू 25 तो अलेट पाई की वैल्यों पुट मत कीजिएगा पाई को पाई में रहने देजिएगा इट विल टेन इन्टू दा रेडियन पाप से कार देजिए पाई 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 बाई 36 अंसर समझ में आगे आपकी बात ठीक है यह आपने समने करना है ओके इसके बाद आपका है माइनस 47 डिग्री 30 मिनट 30 डिग्री यह मिनट से डिग्री के लिए आपकी है तो इसको क्या करेंगे तब पूरे को डिग्री में तेन करेंगे 30 बाई 60 इट विल बी इक्वल स्टू माइनस 47 और 1 बाई 2 और मल्टिप्लाई किस में आ जाएगा पाई बाई 180 240 सिंपल है 520 सिंपल है ओके अब नीचे वाले में आपको क्या करना है रेडियन में चेंज करना है रेडियन में दिए हुए और आपको डिग्री मेजर में चेंज करना है तो आपको क्या करना है इसको दूसरे वाला फोर्मूला 180 बाई पाई और इसकी वैलू रख देने पाई की वैल्यू जब डिग्री मेजर में जेन करना हो जो क्या लेनी होती है 22 बाई 7 तो आपका होमवर्क सिर्फ इतना ही रहेगा कि आपको ये पहले दो कोश्चन और ये फोर्मूले लिखने हैं और अपना चैप्टर नंबर 2 चैप्टर नंबर 2 कंप्लेट करना है तो होमवर्क वट विल भी तो यू है तो कंप्लेट चैप्टर 2 इंपेर नोटबुक एंड डू एक्सरसाइज 3.1 कोश्चन नंबर 1 एंड कोश्चन नंबर 2 ठीक है ये आपने फिनिश करना है यही आपका होमवर्क रहेगा और साथ में राइट फोर्मूला डालतो है एंड लाइट आप वोलो बीटा रवे कोश्चन कब करा ओगे वो देखूँ अब अब एक वर्टक को को पोल के ना फिर आपको सारे बताओंगा मुंक अब वसाल माख रुसकों को थी अरे अज़िए अब तोल फोर टुड़े अब टाइम भी फिनिश होने वाला है यह तो झाल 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 झाल